नमस्कार, j1rajasthan news में आपका स्वागत है और मैं हूं जितेंद्र। आइए नजर डालते हैं आज की ताजा खबरों पर।
खबर बोरावड़ से है, जहां कस्बे के रेलवे स्टेशन के पास जिलिया हाउस में स्वर्गीय गणपत लाल शर्मा की पुण्य स्मृति में चल रही सात दिवसीय संगीतमय श्रीमद् भागवत कथा के तीसरे दिन कथा वाचक आशुतोष शास्त्री नेमीशरण ने कथा वाचन करते हुए कहा कि भागवत सब ग्रंथों का सार है। उन्होंने कहा कि आज के युग में पाश्चात्य संस्कृति का असर बढ़ने लगा है, जिससे युवा वर्ग में संस्कारों का हनन हो रहा है। इसीलिए बच्चों को सुसंस्कार दे। शास्त्री ने नरसिंह चरित्र व प्रहलाद चरित्र पर विस्तार से प्रकाश डालते हुए कहा कि जो भक्त भगवान की भक्ति में लीन रहते हैं, उनकी रक्षा को भगवान स्वयं ही अवतार लेते हैं। संगीतमय कथा पर उपस्थित श्रद्धालुओं ने भी जमकर नृत्य किया। कथा के दौरान सालासर बालाजी मंदिर के पुजारी गोविंद पुजारी, राहुल पुजारी, गिरधारी लाल पुजारी सहित परिवारजनों का व्यास पीठ से सम्मान किया गया। सम्मान के तहत मकराना के पूर्व विधायक भंवरलाल राजपुरोहित, ब्राह्मण महासभा के उपाध्यक्ष सत्यनारायण व्यास, स्वर्णकार समाज संस्थान के संरक्षक मदनलाल सोनी, बोरावड़ मार्बल एसोसिएशन के अध्यक्ष गोवर्धन राम बुरड़क व मकराना व्यापार मंडल अध्यक्ष भौम सिंह व जिलिया से आए विप्र बंधुओं का सम्मान किया गया। कथा के दौरान संजीव झांकियों का भी मंचन किया गया, जिसे देखकर श्रद्धालु भाव विभोर हो गए। आयोजक समिति के मनोज तेतरवाल ने बताया कि रविवार को कृष्ण जन्मोत्सव की कथा का वाचन होगा व कृष्ण जन्मोत्सव धूमधाम के साथ मनाया जाएगा। इस दौरान मुकेश तेतरवाल, मनमोहन तेतरवाल, भवानी शंकर तेतरवाल, पवन तेतरवाल, आचार्य पंडित विमल पारीक, श्री भगवान शर्मा, मांगीलाल शर्मा, खाजू लाल शर्मा, नरेंद्र शर्मा, नंदकिशोर शर्मा, अशोक शर्मा, हनुमान प्रसाद तिवाड़ी, ओम प्रकाश झंवर, श्याम सुंदर अग्रवाल, ओम प्रकाश करेशिया, भंवरलाल रणवा, जय सिंह जाखली, अशोक दाधिच, एडवोकेट बजरंग लाल व्यास, बाबूलाल सोनी सहित सैकड़ों की संख्या में महिलाएं व पुरुष श्रद्धालु मौजूद रहे। बोरावड़ से ब्यूरो रिपोर्ट, j1rajasthan news।
तुमने मुझे बचाया। तूफान आंधियों में तुमने मुझे बचाया। तुम कृष्ण बन के आए हो और मैं बना सुदामा। तुम कृष्ण।